राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel vastu tips for home में। दोस्तों 20 सितंबर को देखिए सोमवती पूर्णिमा है, लक्ष्मी नारायण का दिन है और साथ ही उमामाहेश्वर व्रत रखा जाता है और सोमवार का दिन होना बहुत ही शुभ संयोग है। दोस्तों, अगर आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम नहीं है, लड़ाई झगड़े बहुत अधिक हो रहे हैं, अगर आपको देखिए मासिक धर्म से संबंधित कोई परेशानी चल रही है, आपके पीरियड्स ठीक नहीं आते, अगर आपको देखिए किसी तरह का मानसिक परेशानी है, टेंशन है, कोई ऐसी परेशानी है जो आप किसी को बता नहीं पा रहे या आप अंदर ही अंदर घुट रहे हैं, अगर आपको देखिए आपके दाम्पत्य जीवन में बहुत अधिक कलेश बना हुआ है, तो आप इस उपाय को अवश्य करें। निश्चित ही आपकी जो परेशानी है वो दूर होगी और आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने vastu tips for home channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये बहुत ही शुभ दिन है क्योंकि देखिए सोमवार का दिन है, पूर्णिमा का दिन है और उमामाहेश्वर व्रत है। दोस्तों, इस दिन आपको ये उपाय अवश्य करना है। आपको सोमवार का दिन है, सुबह स्नान करने के बाद आपको देखिए कच्चा दूध लेना है। कच्चे दूध में आप शहद डाल लें। आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम नहीं है या लड़ाई झगड़े बहुत हैं तो आप उसमें शहद या गुड़ अवश्य डालें और किसी भी शिव मंदिर में जाएँ। साथ ही आपको एक मनोकामना पूर्ति के लिए आपको देखिए इस दिन सफ़ेद वस्तु लेके जानी है। आप सवा किलो चीनी ले जा सकते हैं या फिर सवा किलो आप चावल ले जा सकते हैं। उसमें एक रुपये का सिक्का डाल दें और अगर सफ़ेद कपड़ा हो तो सफ़ेद कपड़े में बांध कर ले जाएं, नहीं तो आप पन्नी में भी ले जा सकते हैं। आप शिव मंदिर में जाएं और वहाँ पर आपको कच्चे दूध की पतली सी धार से ओम नमः शिवाय कहते हुए शिवलिंग पर आपको जल अर्प मतलब वो दूध अर्पित करना है और थोड़ा सा दूध आपको बचा लेना है। साथ ही दोस्तों भगवान शंकर का, माता पार्वती का पूजन करें, उनको मतलब रोली कुमकुम अवश्य लगाएं और साथ ही शिवलिंग का और माता पार्वती का गठबंधन आपको अवश्य ही करना है और आपको जो भी परेशानी आ रही है वो उसकी प्रार्थना अवश्य बोलें। और जो आप चावल या चीनी ले गए हैं, पूजा करने के बाद आपको शिवलिंग के पास ही रख देना है, मतलब आपको शिवलिंग के ऊपर नहीं चढ़ाना है, आपको शिवलिंग के पास ही रख देना है। और थोड़ा सा दूध आपने जो लोटे में बचा रखा है उसको आपको पीपल पर डालना है, क्योंकि देखिए पूर्णिमा का दिन है, श्राद्ध पूर्णिमा है, पितरों का वास माना जाता है और लक्ष्मी नारायण का वास होता है। दोस्तों, उस कच्चे दूध को जो आपने बचा लिया था उसको आपको पीपल की जड़ में चढ़ा देना है। दोस्तों, ये दो उपाय करने हैं आपको सुबह के समय और एक उपाय करना है आपको संध्या के समय। दोस्तों, आप किसी भी परेशानी से जूझ रहे हैं, कोई भी आपको दिक्कत है, दाम्पत्य जीवन में प्रेम नहीं है, आपके बहुत अधिक लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, घर में धन का आगमन नहीं होता या किसी भी तरह की परेशानी है, तो आपको थोड़ा सा कच्चा दूध लेना है, किसी भी लोटे में ले ले, किसी भी बर्तन में ले ले और आपको उसमें थोड़ा सा मीठा डालना है।
आपको थोड़े से अक्षर डालने हैं और गुड़ हो तो गुड़ डालें, मिश्री हो तो मिश्री डाल सकते हैं, शहद हो तो शहद डाल दें। अगर आपके पास देखिए सफ़ेद चंदन है तो सफ़ेद चंदन थोड़ा सा उसमें डाल दें और उसके में आपको अपनी परछाई, अपनी छाया देखनी है और छाया देखने के बाद उस दूध को रख दें और जब चंद्रमा निकलता है तो उसी दूध से आपको चंद्रमा को अर्घ देना है। इससे दोस्तों जितने भी आपके चंद्र से संबंधित देखिए मानसिक जो परेशानी है, टेंशन है, मासिक धर्म से संबंधित परेशानी है, आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम नहीं है, वो सभी मतलब दोष जो है ना वो ख़त्म हो जाएंगे और आप दोनों के बीच में देखिए प्रेम अवश्य बढ़ेगा। और साथ ही जितनी भी आपकी मानसिक परेशानी चल रही है, टेंशन चल रही है, आपको कितना भी तनाव है तो उससे आपको मुक्ति अवश्य मिलेगी। दोस्तों इस उपाय को अवश्य करें, बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग है। इस योग में किया गया कोई भी उपाय निष्फल नहीं जाता, तो आप इस उपाय को अवश्य करें, आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। दोस्तों आगे की और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। आप सभी को राधे राधे।